इस इंसान ने दरिंदगी की सारी हदे पार करती है अगर तु मेरा बेटा है तो इस हैवान को जिन्दा मत छोड़ना है आरो है अज़ है कुछ है कि जुद कर दो दोच जो करें जो टो कि माईट गार टो जो जो टे Absolute कि यहुद्ध कर टो तो कि भी कि अश्वज़ में आप लिए कि बैटिंगे पैसे ने दिये तो तुम्हेरे दौस्तों को बढ़ा कर ले उन्हें किसने उठाया कहा लेकर गया कुछ भी पता नहीं है इन्य आर्स क्लिक पैंग हिए no में आर दीनषा क्ला क्ला कने श्ट्ज्ट अब तुझे जो पसंद है बुला ले मुझको यह एरिया अप उनका है एरिया जिसका भी हो खबजा मैं ही करूँगा तेरे डायलोग पर तालिया बजाने वाला कोई फैन नहीं यहाँ मैं एक बार जब मारना शुरू करूँगा तेरे लोग भी मेरे फैन्स बन जाएंगे ऐसे बढ़ाया मैंने क्रूप इतनी हिम्मत है तुझ में पैदा होने के साथ ही आ गई थी जो सिचुएशन यह लोकेशन के हिसाब से नहीं बदलती है चलो मेरे साथ पैसे जा सकते हैं ये बेटिंग के दो लाख रुपे देने के बाद तब तब ही नहीं यहाँ से लेकर जाना आरे भाई सीके तुम्हारे लिए सर्प्राइज है असल में बेटिंग लगाने वाले वो नहीं थे मैं था तब ही तो तुझ से मिलने का मौका मिलना था वैसे यहाँ पर आसपास जहां देखो क्रिकेट बेटिंग है कुछ लोग पैसे चोरी करके लाते हैं कुछ एक्जाम की फीज लेकर आते हैं और कुछ लोग उधारी मांग कर सडख पर आ जाते हैं अगर पूछो कि बेटिंग कौन करवाता है तो कोई बताता नहीं ये गेम मुझे पसंद नहीं आया इसका गेम ओवर कर दो बाई ये क्या करा है समझ नहीं आ रहा है बार बार मैं बतान पाल कृछ ओओ जाओ मैं जाती है क्या हाओ अजो अजल गो णार जो बढ़ कर दो कर जो समुल करफ मिका जा कर जो समुल कर जो नरक जो मिन गेर चंच बहुरम करणा अधिक लूहँ पका णो कि एंगे करता है जडियो गुरम का जडिकर जडिक मिन आसरो समुल यह क्या चल रहा है यार एक्सरसाइज कराता है रुलाता है तिरह साता है आखिर तेरा केरेक्टर क्या है भाई अवे आकल के दुश्माइन मेरे केरेक्टर का कोई डेफिनेशन नहीं है कब कैसा रहूंगा यह मैं खुद नहीं जानता क्लामेट जैसा बदलता रहता हूं कभी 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 ठंडा रहता हूँ, कभी कभी नरम रहता हूँ, कभी कभी करम कर देता हूँ मामे उसे मारी डालो के क्या? इसे छोड़ दे भाई आज से मैं सिर्फ खाने के लिए ही आता है कैसे खा रहा है, खाखा के पेट फट जाएगा पुड़िया के नजर लग जाएगे मुझे बड़ी बाभी, एक आमलेट बना लो छोटी बाभी जान, ज्यूस निकाल लो अले कोई पानी तो पिला दो जा कर ले आओ बना लो, निकालो, ले आओ विरोध की बू आ रही है कोई सामुहिक स्ट्वाइक है क्या पिलो मा ये सब लोगा जैसा क्यूं कर रहे है ये सब क्या है बिचा क्या मा तुम कहीं बाहर जाते हो, ते खौफ सा मन में रहने लगा है आपको तो सिर्फ खौफ हो रहा है हमारा तो सर फट जाता है इंके कारणामों को सुन सुन के बिना सोचे कुछ भी करते हो तुम बुद्धु हो क्या, दिमार नहीं है क्या भावी, भावी, भावी 15 सालों से सेम टू सेम गालिया ट्राइ सम्थिंग नियू क्या मा ये भी शर्म नहीं आती, औरतों से गालिया खा रहा है अपने भावीयों को देख, उनकी तरह तू भी कहीं नौकरी क्यू नहीं कर लेता वो भी नौकरी करेगा, तो घर कुन संभालेगा वो कामचोर क्या घर संभालेगा भर बाले उसे संभालते है इतना टेंशन नहीं जेल सकते आप इने कुछ कहिए ने तो हमाई के चलिब बस ओहो, घर में सब मिलकर खुश रहे इसके लिए तुम्हें शादी करनी होगी शादी? कौन है जो आसपास के गावों में से मुझे लड़की देगा क्यों नहीं देगा? मैंने अपने माईके में एक लड़की देखिए लड़के फिल्म स्टार से कमने है तुमने क्या कहा? फिल्म स्टार? तुम्हारे रिष्टार? मतलब मैच फिक्स है अब हम लड़की देखने जा रहे हैं या नहीं ये बताओ नहीं जाएंगे तुम्हारे शारम आदमी शारम करें तो अच्छा नहीं लगता है वैसे भी तुम लेठ हो स्यादा होबर एक टीम मैट करो अरे वाह साड़ी में तो बड़ी संसकारी लग रही है चटी बाभी तुमने रिष्टा देखा रहा तो सोचा के तुम्हारे जैसे आवरेज होगी ब्लॉक बस्तर है यह तो आप मेरी बेटी से कुछ बात करना चाहेंगे अब ज़रोत नहीं है मेरे भाई ने आल्रेड़ी फिक्स कर दिया होगा लेकिन मुझे बात करने हैं यह फोटो गैलरी है क्या फैमिली फोटो तुम मुझे क्या बात करना चाहती हो आई नो वेरी वेल वैसे अंदर सब बता रहे थे कि तुम में कोई दोश है कुझदोश यह डॉंट वारे मैं तुमारे लाइफ बना दूँ क्यों रे शाने तुम मेरी लाइफ बनाएगा क्या है ना कुझदोश नहीं है क्रियेटिद दोश है इतना फोबल मतना है यह मेरे लिए स्वयमवज जैसा है और तू दस नंबर पे है मैं दस मा हूँ तेरी फोटो कभी पेपर में आई है क्या पेपर आ ना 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 फिर टीवी पर आए होगे तीवी पर? अब शादी करनी है तो पेपर और टीवी पर आना जरूरी है क्या? इस देसी मोडल से शादी करनी है तो जरूरी है इतनी खूबसूरत हूँ और इतनी जायदाद है तो मैं जिसे दुल्हा चुनूँ वो फेमस होना चाहिए सेलिब्रिटी होना चाहिए लोकल में ये हीरो भी बहुत फेमस है मुझे जो चाहिए वो लोकल फेमस नहीं दुनिया भर में फेमस होना चाहिए हमारी शादी हो जाए हम बाहर निकले तो मेरे पती को देखकर उसके ओचोग्राफ के लिए सेल्फे के लिए लोगों के भीड होनी चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि 31 तारिक तक कोई छोटा मोटा जॉब करके फर्स को सैलरी का इंतजार करे सोच समझ कर महिने का खर्च उठाओ बच्चों के लिए बैंक में जमा करना है तुम स्कूटर में ही खुश हो जाओ ऐसी सोच रखने वाला पती मुझे बिल्कुल नहीं चाहिए तो किसे और को ढून लेना रहे अरे पापरे तुमारा छोटा मोटा पागल पन नहीं है तुम्हें तो न अंटे अंकर वापस आओ यहाँ आओ अगर यहाँ की बाद बाहर लीक हुई तो कुझ दोश वाली लड़की पर कमेंट किया है करके एक लेटर लिखकर चुहे माने की दवा खाकर सूसाइड अटेम कर लूँगी दोमेस्टिक वाइलेंस टैक के तहट अंदर कर देगे पलिस सुझे कोई आरत बयान देते तो मैरेज हुआ है या नहीं ये कोई नहीं देखता केस हुआ है या नहीं ये देखा जाएगा बापरबाप मुझे बचाओ घर वालो ने ना बोला गाव वालो ने बाहर निकला और आखिर में आखिर में एक लड़की ने भी बेईज़द कर दिया अब ये जिन्दगी किस काम किरे तुमेरा साथ दे रहा है या मेरे घाव पे नमक लगा रहा है अरे छोड़ो ना भाई इतनी छूटी सी बात के लिए क्यों संटी हो रहे हो तुमारा थोड़ा सा अपमानी तो हुआ है कोई ऐसा वैसा अपमान नहीं हुआ है घाव की छोकरी खुद को ना जाने क्या समझती है मैं फेमस नहीं हूँ बता कर मुझे रिजेक्ट करती है होना है अर्चेंटली फेमस होना है अब यो गथे बैंट कभी बदलना नहीं चाहिए अब देख कैसे पागलों की तरह पड़बड़ा रहा है ऐसे पागलों की तरह पड़बड़ा नहीं रहा पैसला कर लिया है मैंने हम जब उपर जाएं तब भी हमारे नाम के गूगल में 4-5 पेज हो इसके लिए कुछ करना है टीवी हो पेपर हो हमेशा दूसरों की न्यूस देखते रहेंगे क्या हमें भी न्यूस बनानी है बिना बैक्राउंड के तू कैसे फेमस होगा मेहनत करके हो जाऊंगा आज के शमाने मेहनत करके ऊपर जा सकते हैं लेकिन ऊपर नहीं आ सकते तो फिर इसका इस्तिमाल करेंगे ना इस दुनिया में बढ़ने के लिए इस्सी का इस्तिमाल होता है अंड बाफर लगता इसने नीमदू के ऊपर प्यर रख दिया है मैं घर जाकर खाना खाके सोता हूँ ए फेमस होना फुल बॉटल पीने जितना असान नहीं है क्यों नहीं है देखा ना इतनी छोटी सी बोतल ने इतने बड़े तालाप को कैसे डिस्टब कर दिया छे फूट का हूं मैं इस देश को डिस्टब नहीं कर सकता क्या यह क्या मेरे चाचा जी जाग गए नहां भी लिया अरे बापरे पूजा यह क्या तुम इन्हें क्यों प्रानाम कर रहे हो अगर हमें कुछ चाहिए तो वो और अगर हमें कुछ बनना है तो यह अब इस उमर में आके आप क्या बनने के कोशिश करेंगे मेरी एक टांग पहले से ही कबर में है अब इसे शौक देखे मत मार मेरे सेलेब्रिटी बनने तक मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा कभी भी मीडिया वाले हमारे घरा सकते हैं ब्यूटी पार्लर जाके बाल काले कर वालो दादी माँ अब तो यह पागल हो चुका है कंफर् मुझे जीत मिल गई अच्छा शुमरे बैड़ो बैड़ो यहाद में क्या है यह यह तो नली है भाई भुकड़ अवे यहां सब पत्ते खेल रहे हैं तू मूबाइल में क्या खुशा पड़ा है वो सब खेलते हैं लेकिन यह दिमागा खेले बाई उसमें पैसे की जरूरत पेपर में आऊंगा तीवी में आऊंगा उसका क्या हुआ नशे में कुछ भी बोल देता हूं सुबह थोड़ी ना याद रहता है रात को पिया ब्रैंड भी याद नहीं रहता बाते थोड़ी याद रहेंगी पत्तरे जरा ओहो यह तो बेका रहे है चलो दूपार शुपार दारूब में जाएगी चार चिल्ड बियर बोल दे गर्यागा तो उसके वजये किसान होगा तर वैसे चाली वैपार उधर पर नहींं सकता वेसे एगरिकल्चर बिना कल्चर के नहीं चल सकता मेरे हिसाथ से कल्चर और व्यापार को साथ लेकर चलने वाला हमारा किसान है ऐसे किसानों कि आख मत्या को रोखने के लिए आपके आसू कोचने के लिए मैं आया हूँ हमारे मिठ्यमंत्वी अशोग गजपती के नेत्रूत्व में हम सरक्षी की सिर्याद्या रहे हैं अरे अरे मेरा पैर कुछल दिया घरजाद दवाई कर ले अबे यार यह क्या कॉमन मैन के पैर का कुछलना भी कोई नहीं सुनता हम और वह सेलेब्रीटी बोल रहा है तो देखो कैसे सब लोग सुन रहे हैं ऐसे कामनियों गराजे शेक पत्थर उठा तो जरा और जो बोला है वो करना कि यह लो कॉने को नेगा पति डिख ब्लाइड कम कर उठाने कोने पत्तर उठा पत्तर पक्तर शर्पेस बड़ाँ यह रूख है यह वी न कोछ बात अब यह देखो अधे डिन सब्सक्राइब जोटी सी चोटे से क्यों चिल ला रहे हो डॉक्टर चोटा दिमाग बढ़ा दिमाग सब अपने जगे पर तो है ना एबसलूटली नो प्रॉब्लम मेमरी लॉस कोमा ऐसे कोई प्रॉब्लेम तो नहीं है ना डॉंट वरी सर ये कोर्स कंप्लेट कीजिए सब ठीक हो जाएगा किया को मिदुद्र विसनेतों पेपर में नाम अ इसके अवमारा उसने Pacific में आने के लिए मुरा उसने आ कर दो निकालो गड़ी अब उसका सर कर जंगा न जलिए चो拜拜 कहां है कहां है कहां है वो वाय सर्थ उसे मेरे एंकाउंटर अकाउंट में डाल कर घोली मार दीजिए प्रेव बाड़ी में कहीं और बुलेट लग जाए तो बचने के चांस हो यहां मारोगे तो कंफाम मुरूंगा शूट कर शूट करना जला लो गोदी एकर क्यों नहीं दवारा क्या रहे तुझे मौच का डर नहीं है वो वार्ड अपन के टिश्टरी नहीं है है यह बार निकाल इसे से लो पंकरो बैट यह सर्ट इस्पेक्टर साब पांच मस था डिया हिल गए बोलिए सर देख क्या हालत है क्योंकि आये अटेंशन सिंगल अजेंडा पेपर में मेरा नाम आने के लिए और फेमस होने के लिए पेपर में नाम आने के लिए तु एक मिनिस्टर की जान पर हमला करेगा मारना होता तो पत्थर से क्यों मारता सीधा बॉम नहीं फेक देता सर जी आप रिलाक्स सर किसी और को मारता तुम्हें इतना मशूर कैसे बनता आप और ये मेडिया मुझ तक कैसे आते मैं एक मिनिस्टर हूँ मैं चाहू ना तो तुझे तोच नहीं कर सकते सर अगर मुझ पर मक्षी भी बैठी ना तो बाहर लोग शोर मचाना शुरू कर देंगे मतलब तुम फेमस होने के लिए कुछ भी करोगे इंस्पेक्टर को मारना पड़ा तो मार दोगे मेरे क्वेशन में क्वेशन मार्क था ना इसलिए तो ग्राउंड को मारा मैंने तुवे फारिंग भी आती है पाहली बार ट्राइक किया गूड एक्सपिरियेंस यह तुमारे फर्स टाइम था मुझे बहुत पसंद आया तुझे देखकर लगता है तुम मेरा इसाया है मैं भी बिल्कुल ऐसे ही था तेरे तरह मेरे आद के नीचे काम करेगा तुम्हारे साथ काम करूंगा इसने आपका सर खोड़ा है और आप इसे काम पर रख रहे हैं सर नहीं फोड़ा दिमाग खोल दिया है दो बार और सोच लिजे सर नार बार सोचने के लिए तुम्हारे जैसे हम मंद बुद्धी नहीं है मंत्री बुद्धी है सर सालरी कितनी फ्रेंड्स और फैन मिला कर टेक होम महीने का एक लाग दस सालों से मय काम कर रहा हूं मेरी खुद की पच्चीज है शर्म नहीं आती तुझे लेकिन क्यों सालरी टालेंट को देते हैं एक्सपिरियंस को नहीं मंत्री जी उसे सजा देने के थे तो साथ में आ रहे हैं अरे भाई आकाश का प्रहार मंत्री बेहाल सुपर एक काम करो तुम लोग इन कटिंग्स को लेकर बड़े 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 पोस्टर्स बनवाकर पूरे शहर में जमा कर लगा दो सब की नदर पढ़नी चाहिए मेरे घर के बाहर दो लगा देंगे सब और फेस्बूक पे भी वाइरल कर देंगे अब और क्या है यह सब क्या है न्यूज बनानी है तो थोड़ा शोर तो हो गाई न भाईया पर क्यों यह सब स्टोरी अभी तो शुरू हुए आगे-आगे देखे होता है क्या चला वे पता नहीं भाई आज कल सब गुड नियूज मिल रही है तुझे क्या हो गया यार सेंट्रल मिनिस्ट्र सुभाश्य के बेटे के साथ तुमारी बेटी का रिष्टा ताय हो गया है और तुम यहां मायूस होकर बैठे हो इस संबंध से तो मुझे भी बहुत खुशी है लेकिन बेटी कनडा से आ रही है इसलिए घबरा रहा है मेरा एक स्टेट के होम मिनिस्टर को ऐसी बाते शोभा देती है तुम्हें तो पता है न शंभू हमारे और उस गन्ना रेडी के बीच में जो पुश्टेनी लड़ाई चल रही है इस समय अगर उसने कोई भी अटेक क प्यार दिखाना है अगर ऐसा किया तो मेरी बेटी इंदिया और मेरी बज गई ऐसा लोग कहेंगे तो फिर एक काम करते हैं तुम्हें आकाश के बारे में बताया था ना उसे भेज देते उस अकेले को वह अखेला ही काफी है उसे आये चार दिन भी नहीं हुए ओल्ड सिट अब बॉलना अरे भाई सुबह से तो दिखाये नहीं थिया कहां पर चला गया है यह एरपोट गया हुआ है मुशे बताए भीना तो खुद फ्लाइट पर बैठने वाला है क्या तुझे कैसे छोड़ सकता हूं मैं तो यहां तो यहां एरी होने वाली भाबी और मेरी होने व मिनिस्टर की बेटी से पंगा लेगा तो इंकाउंटर हो जाएगा चला जाए तो यार के लिए मिस्टर यह क्या है हाथ चाओ पहले आप अपना पैर हटाओ पाच ग्राइम के गुलाब को पचास किलो का गुलाब को चल देगा तो कैसे लगेगा बताओ मेरी साथ प्लोट कर रहे हो या मुझे इंफ्रेस कर रहे हो खुद को इंट्रड्यूस कर रहा हूं वेलकम तो इंडिया आकाश ओ डाग में बताया था प्ले ट्रडिशनल त्यार का कोई ओपिनियन नहीं पैरेंट्स के सिलेक्शन पर कोई शक नहीं सावित्री मां को बहुत मानते हो सल्मान खान के लिए पागल अमेजिंग थूरा प्रफाइल जानते हो और ने तो क्या बच्पन से गूगल जैसा हो अकाश घबराईयम आपको वेलकम करने आये हैं मैं थैंक्स के के आता हूँ ओके उसके टुक्डे टुक्डे करदो और नागराज को पार्सल करदो क्या थाँ कर दो, कर दो, कर दो, कर दो! कर दोत कर दो, कर दो, हो दो! क्या हो अबे? बाइ एरगक रखालू कर वाया? यह पाइसन के लिए है कि cmn झाल झाल इस फैमिली को टच करने से पहले मुझे टच करना होगा लेकिन मुझे मारने वाला हथियार अब तक बना नहीं ना ही बनेगा इस फैमिली को टारीफों के फुल बांते जा रहा है मेरे सर ठीकी कह रहे थे मैं अकेला गया था इसलिए बेटी सेफली घर पहुंचिये अगर आपने सौ लोगों को बेजा होता तो पहला सोचता दूसरा बचाएगा दूसरा सोचता तीसरा बचाएगा और कन्फुजन हो गया होता तो तुम आज जो अपनी बेटी को देखके खुश हो रहा न वो यहां नहीं पहुंचती वैसे इतनी साउधानी वरतने के बावजूद उसे प्लान का कैसे पता चाला मैंने इन्फर्म किया था तुमने ही फसाया फिर तुमने ही बचाया मेरी बेटी को मारना चाहता था क्या गनी रेड़ी के उस हिम्मत को मारना चाहता था वो कब अटेक करेगा सोचकर हमें नहीं डरना है सर अब आगे जब भी वो अटेक करेगा वो दस बार सोचेगा और डरेगा इसलिए मैंने उसे बुलुआया मौत का सामना करवा कर वापस बेच दिकाए मैंने जो किया आपको गलत लगे तो मेरे सर से शिकायद कीजिए अगर सही लगे तो बेटी के लोटने का जज्च ने मनाई एक्सक्यूज मी सर, सीम साब बात करना चाहते हैं हाँ सर, ठीक है सर, मैं अपने डीजीपी साब को भोल दूगा काम हो जाएगा सर, हाँ बीटिया आ गई है सर, इस रभिवार को डिनर हम सब सास में करते हैं सर, ठीक है सर सुनो पिये, उस डीजीपी को चेंबर हें बुलाओ, एस पी महेश चंदर का ट्रांसफर करवाना है क्या बीटिया, इतने सालो बाद घर आकर तुम सॉस बटर ब्रेड खा रही हो, पूरी यो पराठे नहीं खा सकती क्या तुम ये इसे क्रैश डायट कहती है मेरा तो क्रैश डायट है, लेकिन चाचू कम्प्लीट डायट पर क्यों है? डायटिंग नहीं है बेटी, फाइटिंग है, इतने सालो बाद तुम खर आई हो, अब भी भाईया मुसे बात नहीं करेंगे, तो मैं कुछ भी नहीं खाऊँगा वो इस जनम में नहीं होगा क्या डायट, आप बच्चों की तरह कर रहे हैं, आपकी अब भी चाचू से बातचीत बंद है उसे वो पागलपन छोड़ने को, मैं बात करता हूँ पागलपन नहीं है भाईया, पैशन है, पसंद है, जान है मुझे काटो के तो खून नहीं बहेगा, कला बहेग दे बॉली बुड में कल का उभरता बहुत बड़ा हीरो हुमें भाईया देखा ने बेटी हमारी हाँ क्या हाला थे आपके सामने थोड़ा शर्माते जरूर है लेकिन ये एक हीरो से कम नहीं है इसे चश्मे की जरूरत है जरा समझे न ताउजी, सूपरमें की ड्रेस पहलेंगे तो डैडी आउसम लगेंगे प्लीज, एक ब्रेक दीजे ना डैडी को मैं फैमली को बिगाड़ने के लिए नहीं भईया एक मुखाम पर पहुचाने के लिए पैदा हुआ हूँ मेरे हीरो बनने के बाद आपको ही फायदा है आज के लेक्शन में हीरो को पार्टी के पब्लिसिटी में बुलाओ तो कितने वोट मिलते हैं सुपरिस्टार बनने के बाद मैं आपके साथ ही खड़ा रहूँगा एक बात कही जाती है हर पॉलिटिशन के साथ एक फिल्मिस्टार होना चाहिए नेरी तरह बता दो इसे अगर ये आदमी एक और शब्द बोला तो इसे गाउँ भेज़ दूँगा वहाँ के करूँगा वहाँ जाकर खेती बाड़ी करूँगा क्या है टच अप मेरा ब्रेकफ़स्ट वैनेटी में लगा दो ना ये बदलेंगे ना इनका इटिटूद बदलेंगा समस्ते ही नहीं है इनके सीम बनने का मैं एक लोता जरिया हूँ सुबह से ढून रही हूँ आकाश कहा है आकाश? वो हमारा स्टाफ नहीं है बेटी शम्बू अंकल के पास काम करता है वाट? वो हमारे यहां काम नहीं करता? क्यों आप सीम नहीं बन पाते हैं ये मुझे आज पता चला है डाड क्योंकि आप क्रीम को छोड़कर स्क्राप को पास में रखते हैं क्यों बेटी? तुम ऐसे क्यों कह रहे हैं? मैं और क्या कहूं डाड? हमारे पास जितने भी काम करने वाले हैं हमसे ज्यादा शाप होने चाहिए ऐसे लड़कों की तदाद हमारे पास सैकड़ों में है कौरव भी तो सौ थे ना डाड हमें गन्स के साथ सिर्फ पीछे खड़े होने वाले नहीं चाहिए गट्स के साथ सामना करने वाले चाहिए आगे आपकी मर्जी हाँ भई आज कल मेरा धंदा इदम बढ़िया चल रहा है और उसकी वज़े मैं नहीं हूँ अपना आकाश है अब सिर्फ हैंड नहीं है मेरा वो ब्रैंड है हलो हाँ बेटा हाँ कौन बेटा मैं बेटा होम मिनिश्टर नाग राज हाँ हाँ सर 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 गुड मॉनिंग तुम कहा हो सर को एसमली लेकर जा रहा हूँ ओ अच्छा तो फिर मैं बाद में फोन करता हूँ हरे कोई बात नहीं वो फोन पर है आप बोलिये कुछ नहीं बेटा वो तुम मेरे पास काम करोगे क्या सर आप जोक अच्छा कर लेते हैं जोक नहीं है बेटा सिरियस्ली पूछ रहा हूँ सच में सर तुम मेरे पास काम करोगे क्या जल्दी बोलो वो क्या है ना कि मुझे यहाँ पर सर महिने के दो लाग देते हैं सर मैं उसका डबल दूँगा कब जोइन करने बताईए सर तुम अभी आ सकते हो क्या अन दे वे सर यह क्या है यह क्या है बाई मतलब एक एक्साइटिंग ओफर आया है इसलिए एक्जिक ले रहा हूँ मुझे ऐसे पीछ सड़क पर छोड़कर चा रहा है मुझे ड्राइविंग भी नहीं आती आटो मैं आटो में नहीं जाओंगा आटो मेरे लिए है आपके लिए नहीं उसकी तो बीच सड़क पर छोड़कर चला गया प्रमोशन जो मिला है उसे प्रमोशन मिला तो क्या मेरे एमोशन की उसे कोई कदर नहीं है और नहीं तो क्या साम, उसने सरे आम आपका सर फोड़ा और आपने उसे अपने सर पे बिठा लिया, तारीफों के पूल बानने लगे, तेरी चलाकी देखकर लगता है तुम मेरा ही साया है, अब देखा, हलाल कर दिया ना आपको, बखरा नहीं हूं मैं, ये बात मैं सीम साहब को बताऊंगा, मैं उसे सबक सिखा के रहूंगा, हो मिनिस्टर के OSD में अमरावती का लड़का, ये आकाश तो यार तूफान से भी ज्यादा तेज दोड़ रहा है, आकाश की फोटो पेपर में आई है, ये देखकर उसके घरवाले कितनी खुशी मना रहे होंगे, क्या आपको रहे हैं नमस्ते पंडित जी, शीक्रवेब, सुपरस्टार प्राप्ति ये अस्तु बस दस सालों से आप आशिरवाद ही दे रहे हैं पंडि जी, लेकिन आज तक आपका आशिरवाद नहीं पहला समय नजदीक आ गया है, टच अप करके रेडी रॉब ब्रेक के लिए, ये कौन है, आया हूँ तब से मेरी परिक्रमा किये जा रहा है, न्यूए एडमेशन है पंडी जी, आकाश, आये मार्जुन, विद लॉट्स अफ गुन, साइलेंट फिल्म है, हाँ, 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 हा बहु काल था ना, इसलिए कुछ देर के लिए मैंने उन्हें टर्निंग पर ही रुखने को बोल दिया, हाँ, वो तो है ना, ये आदमी मोरत देखे बीना वाश्रूम भी नहीं जाता है, खर बसाने के लिए शास्त्रों का ध्या रखना तो ज़रूरी है ना, हाँ, वो तो है ये इस तरह जोकर बनके क्यों खड़ा है बहु, वो लोग क्या सरकस देखने आ रहे हैं, भाईया, आउडियोंस के सामने कलाकार के बैसे थी नहीं, तु कहें का कलाकार है रे, तुझ में ना शकल है, ना कल है, भाईया, कंड्रोल, अरे क्या कंड्रोल करूँ मैं, एक और ब बारे में क्या जान सकता, ये कैसी बाते करें, ये तुम्हारे भाईया है, मंतरी के मंतरा चुपकर, अलसरल को डिसरब बद करो, ये कैसे देश्वर जी, ये किस तरह से बात कर रहे हैं, बिना शादी के तुम हाफ सेंचूरी क्रॉस कर चुके हो, तुम मुझे क्या समझाओ यही सब क्या है? मेरी तरह शादी ना करने वालों को बोलने का हग भी नहीं है क्या? यह क्या है जी? आप पागल हो गए हो? पागल नहीं हुआ हूँ, तुम सब को पागल बनाने वाला हूँ! यह भाई तो एक्टिंग नहीं, ओवर एक्टिंग कर रहा है भी? यह अपने मा को मारा? यह भी बच्चों के साथ फुटबॉल खेल रहा है या बसकेटबॉल? अरे तेही तो बया, कैसी लगी मेरी आक्टिंग? आक्टिंग क्यों? यह आक्टिंग थी? देखा ना भाईया, आप खुद जटका खा गए, जब कल में मेकप करके फिल्ड में उतरूँगा, तो पूरे देश में दर्शकों के हालत क्या होगी? एक बार सोच कर तो देखो भाईया, मेरे अंदर के कलाकार को हट हुआ है, इसलिए मैंने ऐसा किया, सौरी भावी, मा जैसी भावी को मैंने गलत कहा, लेकिन मैंने नहीं, मेरे अंदर के कलाकार ने… आप क्यूं जित पकड़कर बैठे, हीरो बनने के लावा कुछ समझ में नहीं आता, मुझे बहुत घुस्सा आता है भाईया, आँखों से जो शत्रू नहीं दिखते उससे वास्तविक्ता में लड़ता हूं भाईया, तस सालों से हो रहे इतिजार का फ्रस्टेशन है, हो सक देना है, जानने वाले कोई महान एक्टर कहते हैं, सर, मैं आपका फैन हो गया हूं, एक शिकेंट सर, बस एक शिकेंट सर, एक शिकेंट, देखा न भाईया, एक्शन करो तो फैन बनते जाते हैं, लेकिन आपके अंदर वो प्यार नहीं दिख रहा है, ओनली वन ब्रेक जाएं, हाँ, कर दीजे, इनका एक्शन भारी पढ़ता जा रहा है, ठीक है, ठीक है, मेरा दिमाद मत खाऊ चो मुल में आएक, सरीवा, सिदेशव जी, एखिये, शुब से मैं आ गया है, लड़के वालों के आने का समयबी हो गया, तो आप भी जाकर रेडी हो जाईए, गया है, तो लड़की कहा होगी? लड़के के सामने होगी, तो यह कहां बैठेंगे, तो यह जोग था, जोग था, इसोग पाद में करना, तुम फिलाल इशान दिशा में खड़े हो, पॉस्ट्रिव एनरजी ब्लॉग कर रहे हो, चलो मेरे पीछे आजाओ, मैं आस तू आस पर भरोसा नहीं करता शास्री जी तो फिर दोस्ती पर भरोसा करता हो बेठी एकदम चांद का टुकड़ा है बेहन जी पैंगल सच्छी लग रही है ना ड्रेस आवी मेट फॉर इच अदर पैर फॉर इच अदर यह पीशे कड़ा रहे कर अपनी फेलींग दो नहीं पर अदर पंडीजी अर्चना पूजा आर्थी जो भी करना है धुम-दाम से कर दो पैक्षणा बहुत ही अचीства मिलेगी क्या बात है बेटा बहुत खुश लग रहे हो बहुत दिनों बाद खुशिया जूली में गिरी है बाई का बड़े गर में रिष्टा पका हुआ है अच्छी बात है नाम और गोत्र बताईए पैदपाल गोत्र है आकाश नारायन और पूना से श्रद्दा श्रद्दी श्रद्दी सब बात किये जा रहा है तू श्रद्दी जानते हो पावर आपके पास इतनों अब्सर नहीं कि आपने वो दोलं गंटे बर में 59 मिनिट्स मुझे ही देख रही थी फिर आप ही बताईए उसने किसे पसंद किया होगा तुझको अरे वही तो मैं कब से कह रहा हूँ क्या है यह यहां का खाकर अगर पड़ोस में चोरी करेगा तो पिछवाड़ी पे लाद बैठेगी ब्रह्मचरी ही मेरा प्रहमास्त्र है उनके कुंडली देखने वाला मैं हूँ लेकिन शादी फिक्स करने वाला मैं हूँ चाहे जो भी हो जाए एक बार अगर मैं मुरत का कमिट्मेंट कर देता हूँ तो मैं देवताओं के भी नहीं सुनता हूँ अब एसे रहना बिलकुल कोशिश कर ले प्यारे, तेरी दाल तुम्हें बिलकुल नहीं कर ले दूँगा, चाहे वो जलके काली क्यों न हो जाए क्या है यह सब, हर कहानी में हीरो अनाथ ही है क्या, उस पागल का कोई नहीं है क्या, बदलाओ लाओ यार, बदलाओ लाओ, हमारी फिल्म को बड़े डिरेक्टर के तरह उस उचाही तक लेकर जाओ, ठीक है सर, अब इस स्क्रिप्ट लेकर कहा जा रहे हो, फिल्म की रेंज को कोई कहानी नहीं है पिक्षन कहानियों के पीछे क्यों बड़े हो भाग मिलका भाग मेरी कौम ऐसी रियल स्टोरी क्यों नहीं ढूंटे अभी क्या भी रियल स्टोरी मिलना तो मुश्कील है तो अबज़ो करिये ना सर लोगों को समाज को दब जाकर आपकी धमाल एंट्री यह वांड मी तो रिपीट ओके रिधर किसी दूसरे के पास कहानी क्यों ढूंटू तुम्हारी रियल स्टोरी को ही फिल्म क्यों बना दे हरे मेरी स्टोरी में क्या रखा है हीरो इसम किसी गाहों से उठकर इस गर के राइट हैं नहीं समझ रहों तुम्हारी एनर्जी को आपको observation awesome awesome मतलब क्या होता है awesome का मतलब awesome लगता है इसको भी समझ में नहीं आए brother सब कुछ ठीक तो है लेकिन तुम्हारी कहानी में गड़बड है वह हीरोईजम तो बहुत है लेकिन रोमांस कहा है अगर लेडी नहों तो मज़ा कैसा करते हैं सुपर स्टार म्यूजिक डिरेक्टर प्रितम से गाने बनवाएंगे अब मामुली इंसान हो के होम मिनिस्टर के भाई हो यह भी तो ठीक है ममी पानी नहीं आ रहा है हां सुपर आइडिया आया है यहां तुम्हारी कहानी को लव एंगल मैं दुगा इस घर में श्रदा बेटी की शादी हो रही है तुम उसको यह अगर पटा लो तो अरे चुक करो पादल हो गयो क्या सुनो भाई यहां अरे आओ तो बरोसे का पतीक 100% तुम ही हो यह मैं जान वो कैसे प्रोटीन शेक से फ्यूज डिफ्यूज से जाओ अरे सुनो भाई पीछे आओ तहां जा रहे हो मोटर ठीक करना अरे यार इसका इस्तिमाल करो उपर श्रद्धन हारी है और नीचे पम खराब है अरे बहुत से फिल्मों में देखा है मैंने मैं बाल्टी लेकर उप लेकर नीचे आओंगा क्या के तो देखो ब्रदर भूलना मत कि वो मेरी बेटी है तु रियल हेरो यार श्रद्धा जी मोटर खराब हो गई है पानी के बाल्टी लेकर आया हूं ले लीजिए यहां देकर जाओ मैं ऐसे अंदर नहीं आ सकता ना मैं भी ऐसे बाहर नहीं आ सकती ना तो फिर मैं आखे बंद करके आता हूं तुम टक्रा कर गिर गए तो आखे खोल कर आया तो आपको देख लूंगा तुम चल्दी दोगे तो चल्दी बाहर जा सकते हो ओ आखों को बंद किये बिना मुझे अब देखे बिना पानी की बालती अंदर नको और चाओ है तेखे बिना बिना पानी की बालती माँ है अब देखे लिए रहा है एंगेजमेंट रिंग की पूजा करके आ रहा हूं मैं सब आपका ही वेट कर रहे हैं बहुत कलरफूर लग रहे हो, क्या बात है क्या है कि एक अच्छी स्टोरी हाथ लगी है ओओ अच्छी स्टोरी, क्या है वो रियल स्टोरी है मतलब औरंग जेब, जोदा अगवर, बाजीराव, मस्तानी जैसी एकदम सच्य लाइफ स्टोरी है क्या वांटेट, ढूम, दबंग, सिंगम जैसी धमाल स्टोरी है अरे बाब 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 आपका ऐसी इस्पिरिशन आखिर किस ने दी और कॉन देगा अपने आकाश्टे आपरे, आकाश्टे हाँ तो क्या है वो स्टोरी? एक्चुली कहानी ऐसी है, कि इस घर में तुमने एक शादी पकी किया, राइट? विल्कुल राइट घर में कोई काम करने आता है आता है सब उससे सिक्रूटी वाला समझने लगते है समझ गया लेकिन वो इस घर में आया है, उस लड़की को पता नहीं आप इसे स्टोरी कहते हो आप भी जटका खा गए ना रियल स्टोरी है यह तो रियल स्टोरी है सर मैं क्या एस्पैनिश में कह रहा हूँ, पंडी जी आप तो सूपर हो सार जूसी गुठलिया देखकर आमों के गिंति की जा सकती है लेकिन उसने तो गुठलिया देखकर ही पेडों के गिंति बता दी डालोग अच्छा है, फिल्म में इस्तिमाल करूँगा और वो अल्ड़ेडी तेरा इस्तिमाल कर रहा है बुद्धू यहां क्या कर रहे हो तुम, सर के साथ असेंबली नहीं गए यहां शादी की साड़ी का सेलेक्शन हो रहा है तो मैं वहाँ जाकर क्या करूँगा यह सब तुमें कुछ जादा नहीं लग रहा है शास्त्री जी हां मैं वहीं पर आ रहा हूं आप अंगुठी लाएं यह लीजें इंगेजमेंट रिंग सगय के दिन के लिए साड़ी अब अपने हातों से सिलेक्श कर दीजिए अहां अभी सेलेक्श कर देता हूं कला मंदिर सिंबल आफ मुंबाई बुद्वार वैस्पती ब्लू सेलेक्श करते हैं वेकार कलर है यह कोई अच्छा कलर सेलेक्श करो सीन है सीन है मेरा हीरो गंधम गिरी गिंदम तारा तंदम तुमारी सुनरता अतदिक उत्तम शुबकारी के लिए यह परफेक्ट मैचिंग है त्या खाक मैचिंग है मेला देखने के लिए थोड़े ने जा रहे हैं किया यह घंगाए क्सरों साड्यों के बारे में नहीं जानते हो तो पता जदनपूरी के साडी श्रिंगार शास्त्र को पढ़ाया है ऐसा कोई शास्तर होता है क्या तुमने बढ़ा नहीं नहीं पढ़ा तो फिर है इसकन अखुर में माजे अब बुरा मत मानिये श्रददब्लीज़ को हजारो लागों पैसे खर्च करके भर-भर के साड़ी खरिदने से कुछ नि होता वैदर के यह से सीजन के हिसाब से, फिगर के हिसाब से किस पंक्शन के लिए कौन सी साड़ी साब है उसमें अच्छा जैसे हमें तो पता ही नहीं है, तुम्हें एक बार पहना कर तो बताओ ये तुने क्या किया? पहनाना है तो उतरना भी पड़ेगा ना? उतरना है तो बताना होता है ना? पचास सालों से चुपी बोडी को ऐसे बीच बाजार में खुल डाला अब वहाँ किसी और को जाकर पहना हो तो क्या दुले को पहना है? अर ये क्रीजी? साड़ी लीडीज पहनती है तो फिर श्रधा को ही पहना दो ये तुम क्या कह रहे हो? इसमें क्या है भावी? शोरू में आदमी औरतों को पहना कर नहीं दिखाते हैं ये भी ऐसे ही है फिर ये भी तो साड़ी पहनना सीख जाएगी फिल्म में इस्तिमाल करेंगे इसके कंदे पर रकर अपने बंदूग चला रहा है ये भाई करन, with your permission टेक इज़ी बॉस, carry on तो, my dear lovely ladies चेंज दे पोजिशन ओके तो आप शादी पर जाएंगी, reception जाएंगी, engagement जाएंगी या birthday जाएंगी ये कहीं क्यों जाएगी, कहीं क्यों जाएगी ये शास्त्री नैनो, गुस्ता मत कीजिए, अभी बहुत कुछ बाकि है और वो क्या है फोर एक्जाम्पल श्रद्दा माय के किसी प्रोग्राम के लिए आई, तब उसके लिए बेस्ट साडी, उसके लिए बेस्ट जूलरी, पहन कर वहाँ पर छम छम करती घूमती रहे हसते हसाते, तो देखने वाले सब क्या सोचेंगे, कि वो देख उसका पती उसे कितना खुछ रखता है, आप क् अरे बाप, बेटा क्या बात करी है तुमने, देखा ना शास्री जी, वही ससुराल का कोई फंक्शन होगा, तो साडी, सिंगल बैंगल, छोटी स्टिकर की बिंदी लगा कर सिंपली जाएंगे, तो कोई प्रोब्लेम नहीं, अगर पूरे शरीर में देवी की तरह गहने पहन कर दाएगी तो, अरे बाप रे, ये तो हमारे बेटे की कमाई खा रही ही, ऐसा कहने लगेंगे, तुम साडी तो पहरा ही नहीं रहो, मैं वहीं पर आ रहा हूं, शास्री जी, जरा रुकिये दो मिनिट, ये देखो नेनो शास्री, शृता, साडी को समोसे की तरह नहीं लपे लुको उपर ओड़ कर उसके पाद, देख रहे हो ना, ऐसे हौले हौले लपेट का छोटे छोटे हातों से जास्री जी, देख रहे हो ना, सब को साथ मिला कर, कदा, पकरूँ, अपनी बरबादी पर सीटी पजाने वाले बेवकूफ को पहरी बार देख रहा हूं, मैं, सीन मस्त है, डाल देंगे, आपके मरजी, हिठ है ना, हाँ, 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 You have everything best bro, best car, branded clothes, and a beautiful friancé, thank you तुमारे डैड, हालो, हाँ, अंकल, आपका एक गंटे के अंदर ये तीसरे कॉल है, वो क्या ना, बेका, कि आकाश तुम्हों के साथ नहीं गया, तो थोड़ी सी विकार हो रही है, हमेशा आकाश पर नहीं अंकल, मुझ पर भी वरोसा कीजिए, पूरी लाफ मेरे साथ ही र समय आकाश मेरे साथ मारे लाफ नहीं हैंыпadaki मंटे बीरे में अंदरी सेट ओफ फुम्हों काश्या काश्या काशला में णिगे तो एक वरोसा काम रही है, बेकाश्या को आपक्शब्स होब करिए नह一定要 अ palingता को में तुम्हों कीजरीया मijश्या, अण arrogant में अंदरी कां पार्फ वाट फिगर है भाई ओ माई गॉड इस वर इन दे मार्द होता है क्यों रहे उपर पड़ी को काफी नहीं थी क्या एए दस लोगों के सामने एक निहत्थे को नहीं मारा जाता जो सौ लोगों का सामना करता है वही असली मर्द होता है मेरे फ्रेंड ने तुमारे फ्रेंड को मारा तो सब आगे तुमारे फ्रेंड को मैं मारूंगा तो फ्रेंड शीप भूल जाओगे इनको अगर किसी ने हाथ भी लगाया मुझसे बुरा कोई नहीं होगा इनके लिए मैं मरने को तैयार हूँ उसके लिए तुम मरने को तैयार हो क्या बे फिल्मे डायलग शुना रहा है हमें चलो मारो इसको यूनिवर्सिटी के स्टुडेंट से पंगा ले रहा है आज नहीं तो कल देख लेंगे तक पोस्पॉंट क्यों करना है बे चला आज ही सारा हिसाब किताब पुरा कर लेते हैं कि यहां आते वक्त डर नहीं लगा अब मरने से क्यों डरते हो फ्रेंड्स का मतलब साथ मिलकर पीना नहीं होता पीने वाले फ्रेंड ने अंदर क्या किया है पता है तुम्हें मुझे पता है टैच पसंद आए तो टैच में रहना हमारी घर के ओरतों के ऐसा करने से हम कुछ नहीं काएंगे चुप चाप बैठे रहेंगे ऐसा सोचने वाला जो कोई भी हो उससे दो-दो हाथ कर सकता है तुझे मार पड़ी है जैसे ये बात हमें पता चली बिना सोचे समझे तुझे सपोर्ट करने चले आए इसमें गलती तेरी नहीं हमारी है सौरी बोस चला यहां से करन हमारे भरों से जो आते हुने सेकुरिटी देने का मतलब छोड़ना नहीं होता बचाना होता है इतनी महनत क्यों कर रहे हो पापा एई शादी में डांस कम नहीं रहना चाहिए क्या कहते हो यह वॉल्यूम और देश करो आप कीजिए पापा आप कीजिए यह अचाना क्या हुआ बेटी अगर मैं ना क्या रही हूं तो इसकी जरूर कोई वज़े होगी ना डाड तो फिर किसी और मिनिस्टर के बेटे का रिष्टा चलेगा मेरे लिए मिनिस्टर का बेटा या आये इसके बेटे क्यों ढूंड रहे हैं जीवन में बढ़ने वालों से ज़्यादा जो बढ़ चुके हैं उनके बच्चों की लाइफ अच्छी होती है बेटी यह रॉंग सच्छन का बेटा सच्छन नहीं बन सकता जिस इंसान में आगे बढ़ने का होसला हो ऐसा कोई ढूंडिये हमारे शद्धा बिल्कुल सही कह रही है आगे बढ़ेगा यह जानकर हमारे सूपरस्टार रजनीकात ने धनुष को अपना दामाद बनाया उसी तरह राजेश खना जी ने अक्षे कुमार को अपना दामाद बनाया सही इंसान के पहचान कर लो तो वो जरूर तरक्की करता है ऐसा आकिर है कौन? वो हमारे घर में ही है डाड आकाश कौन आकाश? वो हमारे यह नौकरी करता है बेटी सिर्ष नौक्री करता है तो हम उस पर इतना भरोसा करते हैं अपना बंजाए तो हम उस पर कितना भरोसा कर सकते हैं यह सोचिए आप ही मेरे लिए बच्पन से हीरो रहे है वो भी आपकी तरह सेल्फ मेड है डाद कहा उसका वो गाओ और कहा वो मिनिस्टर लेकिन इस मुकाम में पहुचने में उसे दो महीने भी नहीं लगे हैं डैन फिर अगले दस सालों में वो कितना दूर निकल जाएगा You can't even imagine ये पढ़े लिखे बच्चों से यही परिशानी इतनी ज़्यादा पढ़ाई कर लेते हैं उतना ही ज़्यादा कंफ्यूस करते हैं ठीक है तुम्हारा जनम दिन आ रहा है तब तक मुझे सोचने का थोड़ टाइम तो दो अरे तू पागल तो नहीं हो गया है ना सद्धा से तुम्हारी शादी नहीं होगी नहीं होगी नहीं होगी बोल चुका हूँ फिर भी मुझे यहां बुलाकर सेम टॉपिक रिपीट क्यों कर रहा है तू शास्त्री जी परसो श्रद्दा के बथड़े वाले दिन पर हमारी शादी के अनॉन्समेंट पक्की है हाँ हमने बैसले पार्टी बैंकोक में प्लैन भी कर लिए तो भाई हम फ्लाइट में बहुत जल्दी है अरे हो भाई जब की खुली बहुत लो मूरत तो मैंने पक्का किया है लेकिन भाई ने वह लड़की पक्की कर दिया है क्रहो को अपनी उंगली पर नचाने वाला इंस इंस अर जा जामाई पार्ण प्लैन में पनाङ, वित बावड़की बावाँ डल् выглядит घराتي किक उ सह Bluetooth and देट बहुत जा झावा है झाति है फक्स्ती है वे रिख गक्ति है झाली आस ने कह इंशने तराश्यकि आसले शेली कि ढसे हैर पताने क्यों यार लेकिन इतनी चका चौन देखने के बाद मुझे डर सा लग रहा है ए डरने का नहीं आगे आगे देखो सभी को मेरा नमस्कार हमारी पार्टी के रौनक बढ़ाने के लिए सिहम साहब का और अपनी पार्टी के सभी मित्रों को यहां आने के लिए धन्यवाद देता हूँ आप सभी को बर्थडे पार्टी में बुलाने की एक खास वज़य है हम अपने पास काम करने वाले ड्राइवर को तनखवा देते हैं उनके परिवारों को तौफे देते हैं और जो मजबूरी में फसे हो उन्हें थोड़े जादा पैसे लेकिन कभी भी हम लोग उनको आगे बढ़ाने के लिए प्रत्साहित नहीं करते लेकिन आज आप लोगों को मैं एक इतिहास बदलने वाला फैसला सुनाने वाला हूँ मेरे पास काम करने वाले कारेकरता जैसे एक सिक्यूर्टी जैसे मिस्टर आकाश नरायन इनके साथ मैंने अपनी बेटी की शादी करवाने का फैसला दिया यह कैसा ट्विस्ट है लीजे लीजे पढ़े माफ कर दीजेगा सुभासिन जी अब मेरा होने वाला दामाद अपनी खुशी को आप लोगों के साथ बातेगा आकाश आओ इतने बड़े लोगों के सामने क्या बात करनी है मुझे समझ नहीं आ रहा मैं भूली गया सभी को मेरा नमस्का ये इतनी बड़ी खुशी है कि मैंने सपने में भी नहीं सोचा था एक प्रदेश के होम मिनिस्टर जी मुझे अपना दामाद बनाना चाहते हैं तो इस संसार में मुझे से बड़ा भागेशा लिया और कोई नहीं होगा हा लेकिन मैं आप सभी से माफी मांगता हूँ वो किसलिए? मैं ये शादी नहीं कर सकता कारण ये है कि मैं किसे और से महबत करता हूँ और सिर्फ उसी के लिए जी रहा हूँ पहले एक किसी से फिक्स की हुई लड़की से जबरन शादी करवा रहा है ऐसा कुछ दिल में है तो बोल दो मेरी बेटी से शादी नहीं करना चाहते इसलिए किसी और से प्यार करता हूँ किसी और को पहंद करता हूँ ऐसा जूट मत बोलो आप गलत समझ रहे हैं सर मैं जूट नहीं कह रहा हूँ सच कह रहा हूँ किसके सामने बात कर रहे हो पता है ना आदे शेर को खरीदने की हिम्मत रखते है वो वो मिनिस्टर की बेटी है जो पर पट्टी से उठकर मिनिस्टर्स कॉलरी में आ जाओगे मैं जिससे प्यार करता हूँ वो लड़की तो एक अपसरा है मुझे पैसे का लालच नहीं क्यों रे हमारा फ्रेंड आगाश इतना बदल केंसे गया कौन है वो लड़की इतना प्यार करते हो तो उससे तुम शादी नहीं कर सकते मेरा वन साइड लव है सर सच बताओ तुम किस से प्यार करते हो हम सब मिलकर तुम्हारी शादी करवाएंगे नहीं बता सकता सर बता दिया तो आप ही मुझे मार डालेंगे क्या बात है सी एम के सामने किस की हिम्मत है जो तुम्हे मारे एक स्टेट का मुख्यमंतरी होकर मैं तुमसे कह रहा हूँ अगर तुम्हारा प्यार सच्चा है तो तुम किस लड़की से प्यार करते हो बताओ मैं खुद तुम्हारी शादी करवाऊंगा इतने सारे मीडिया मित्रों के सामने डीजीपी साब ने हिम्मत दी और सेम साब ने वादा किया तो मैं बताई देता हूँ मैं जिससे प्यार करता हूँ वो है मिस मीरा हमारे राज्यके मुख्यमंतरी की इकलोती बेटी अरे बाप रेवाब सेम की बेटी है मैं यह पाप होते नहीं देख सेकता मैं मरजाता हूँ हाँ है सर तुम्हा मरजाता हूँ अरे शासुरी जी अरे शासुरी जी शासुरी जी आपको जटका कैसे नहीं लगा उसके दिये जटके के सामने ये जटका कुछ भी नहीं ब्रजर ये कल पेपर में आएगा ना पेपर के हैडलाइन बनेगा सर क्रिकेट में नहीं सेंचुरी मारी है नहीं टेनिस का टाइटल जीता है इन्होंने ना तो बिजनेस के टाइकून है ना ही यूथ के आइकॉन है लेकिन वो राजी में किसी फेमस पस्नालिटी से कम नहीं है एफबी पे एफम पे और ट्वीटर पे यहां देखो वही होट टॉपिक है ऐसे सेंसेशनल सेलिब्रिटी आकाश नारायन के बारे में आज एक्स्क्लूसिवली देखियेगा तुम लोग बाहर क्या कर रहे हो मीडिया कभी वेट नहीं करती दोर ओपन नहीं सर दोर ओपन करके हमारा स्वागत करेंगे हम उनके रिष्टेदार हैं क्या हमें खुद अंदर जाना होगा पूछने के लिए कुछ नहीं है तो फिर क्यूं आए हमारे पास पूछने के लिए बहुत कुछ है जबाब देना ज़रूरी है मैंसे आप हैं कौन पॉल आउला पॉल ये कैसा नाम है येस आउला पुरम पॉल सब लोग अपने नाम को शौट करते हैं मैंने गाउं का नाम बाइद वे मैंने आपके घर में कदम रखा है आप बहुत लगी अगर यहां से बाहर जाएंगे तो आप लगी रहेंगे अचा अब बताइए आकाश इतना फेमस होगा ये बात आपको पहले से पता थी प्रकृति परिवर्तन पहले से पता चलता है क्या ठीक है आका आपका देवर होम मिनिस्टर की बेटी से शादी करेगा या फिर चीफ मिनिस्टर की बेटी से किसके साथ होगे ये तो नहीं जानती पर नहीं क्या तो पिटे का जरूर ओह हो उसने जो शौक दिया है लगता है उससे पूरी फैमिली का फ्यूज उड़ गया है यहां और हमें कुछ नहीं मिलेगा संसेशनल न्यूज बनाने के लिए दूसरा तरीका ढूड़ना पड़ेगा कमाउन शिफ्ट आकाश यहां पढ़ाई करते थे यहां खेलते थे और यहां धुआ उड़ाते थे ऐसा गाउवालों को कहना है फूटेज किस चैनल को भीज़ दे सां जो चैनल पै ऐसा बोलने से कुछ नहीं होता है जो वादा किया है उसके मुताविक बैटी के शादी करवाओं रखांगे तो फिर क्या आप शादी नहीं करवाएंगे? मैं प्रेमियों का ना दुश्मन कभी था ना कभी बनूँगा मेरी बेटी के दिल में क्या है वो मुझे जानने दीजे वही जानने के लिए मैंने भी तुम्हें यहां बुलाया है लेकिन किस बारे में? इतने नादान बनने की कोशिश मत करो हमारे बीच के प्यार के बारे में कैसा प्यार? हमारे बीच तो पहले से ही एमपलायर और एमपलाई यही रिलेशन है ना? प्यार नहीं था तो तुमने मुझे बचाया क्यों? आपको बचाना मेरे ड्यूटी थी मुझे सबके सामने साड़ी क्यों पहनाई? हेल्प करना मेरे अंदर नैचरल है अगर सच में तुम्हारे दिल में कुछ नहीं है तो फिर मेरे करीब क्यों आए? मैं आपके करीब नहीं है, मैं तो अभी करीब हूँ अंतर क्या है दोनों में? एफेक्शन और प्रोटेक्शन में जो अंतर है वही बातों को कैसे घुमा कर बदलना है ये तो कोई तुम से सीखे पता है मीरा और मैं एज स्टांडर से फ्रेंड्स हैं तुम्हारे लव स्टोरी के बारे में उसने मुझे का भी नहीं बताया और नहीं तुमने बताया सक्सेस्फुल लव स्टोरी होती तो सारी दुनिया को चिल्ला कर कह सकते हैं लेकिन मेरा वन साइड लव है ये बात वो भी नहीं जानती बहुत बढ़िया मेरा प्यार तुम्हें नहीं पता और तुम्हारा प्यार उसको नहीं पता वैसे वो सालों से यूरप में है और तुम हो विलिज बॉई तुम दूरों आखिर मिले कहां थे पुशकर में मिले थे गोदावरी में नहा कर जिन्दगी बहतर हो जाएगी यही सोचकर मैं पूरी फैमिली के साथ पुशकर गया था वहाँ लाखो लोगों की भीड थी और दूसरी तरफ वहाँ एक मंदिर का उधगाटन करने आये सीम का कारवाण बहुत गहमा गहमी थी इन सब में मुझे क्या करना पता नहीं था तो मैंने दादी ने दिये हुए गमचे को लपेटा और पानी में डुपकी लगए तीसरी डुपकी लगा कर बाहर निकला तो सामने खोबसूरत लगी एक साथ मन में सैकडो बासुरियां बजने लगी पुषकर में नहाने से पुण्य मिलता है ऐसा कहते हैं लेकिन मेरी जिंदगी में तो मीरा आ गई जान पैचान करने के लिए मैंने हेलो का पुलिस ने लाठी मार के चलो का उसे मैं भुला नहीं पा रहा था गोदावरी एक्सप्रेस में बैट कर सीएम के आफिस में पहुँचकर बाकी विजिटर्स के तरह रोज उसे देखता रहता पौधों को पानी देती मीरा नन्नन्ने पपियों को पेडिगरी खिलाती मीरा अचानक वो गायब से हो गई क्या हुआ जब एंक्वाइरी की मेरी रेंजर साइकल सूट नहीं करेगी इसलिए मैं ड्रॉप हो गए ऐसे मैं पीने का सोचा तो दोस्त साथ नहीं थे फ्लाइट के लिए अब जेब में पैसे नहीं थे शेयर आटो की तरह शिप में बैटकर इंडिया आ गया अब आप ही बताईए ऐसी वन साइड लव स्टोरी शेयर करने पर मुझे सिर्फ कमेंट्स मिलेंगे लेकिन लाइक्स नहीं मिलेंगे क्या हुआ कहानी कंटिन्यू करो कौन सी कहानी मैडम जी मुझे तुमने पुषकर में देखा था ना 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 कली तो पार्टी में पहली बार देखा यॉरोप आकर भी मिले थे यॉरोप को तो मैंने सिर्फ मैप में देखा है सच में कैसे है पता नहीं तो उससे जूट क्यों बोल रहे थे इस रिष्टे को कैंसल करने के लिए मैं उसके लायक नहीं इस लिए और मैं तो हुका हुआ उसकी लाइज स्पॉल नहीं होनी चाहिए तो मेरा नाम क्यों इस्तेमाल क्या किसी और लड़की का नाम लेता तो जूट उहँ पकड़ा जाता इसलिए सीम की बेटी का नाम लिया क्वेश्चन करने की किसी के हिम्मत ही नहीं होगी मेरे हाठ को अगर हाठ हो गया होता तो प्यूटी विद ब्रेंज वेरी रेर कॉंबिनेशन उपर से आप मुझ जैसे पर ध्यान नहीं दोगी यह जानता था पापा सीरिसली ले लेंगे तो क्या सुनिया मेडम बेसिकली मेरे एक स्टाइल है सामने वाले के रियक्शन पर मेरे एक्शन होता है तुम बहुत टेड़ी चीज हो हाँ जी कोई सीधा न कर सके इतना टेड़ा आखे फूट कही है यह तो पंडी जी सा लग रहा है सिद्धेश्वर जी आप यहाँ हाँ हाँ मैं ही हूँ दानवीर कंड की तुरह राजबार द्याकर गरीब क्यों हो गए आप अब मैं आपको क्या बताऊ पंडी जी उसने जो मुझे जटका दिया भया ने मुझे घर से ही बाहर कर दिया इसलिए दिन में पिने का पानी बेच रहा हूं और रात को सडक पर इड़ी डोसा बेचता हूं और तुम्हारी फैमली का है बीवी पार्सल बनाती है और बच्चे चटनी बनाते हैं पंडी जी हमारे होटल में खाने के लिए एक बर जरूर आना यह कैसी बाते कर रहे हो अब भी तुम्हें अकल नहीं आई अरे हीरो बनने के लिए मैं गाउं छोड़ कर आया था तो उन लोगों को क्या जवाब देता क्या कहता पंडी जी बॉलीवुड ने हमें बहुत कुछ दिया है अब हमें भी उसे कुछ ने कुछ देना होगा ना वरना हजम नहीं होगा मत मतलब दो तीन कॉमेडी सिन दो रेप सिन करके चला जाओंगा मत समझना उसे तुम्हें भाईया को सब को एक ना एक दिन जरूर दिखाओंगा किसी को नहीं छोड़ने वाला एक बात सुन लो मैं बाहु बली थरी का हीरो बनकर दिखाओंगा तुम सभी को फिलाल तो चलता कैन देकर घर डोसा काटा लेकर जाना है ओ माइ गॉड्ट लेज़िस वेज़ रो hey mira hi one minute yeah अजय टूर्व डूर् अे-ई-ई-ई-ई तुम ये खुबसूरत फूल लेकर आई हो? तुम्हें थांक्स बोलने के लिए आई हूँ. क्या थांक्स? वो क्यों? तुम्हारी वज़े से ही तो आकाश मुझसे मिला है. ये मेरी वज़े से कहा हुआ? वो तुम्हारे प्यार के चेकल में तुम्हारे पीछे यॉरप तक आया था. क्रेजी गाई. अच्छली ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था. उसने तुम्हे स्टोरी सुनाई थी. स्टोरी सुनाई? हाँ, वैसे प्यार करने के लिए स्टोरी सुनाय तो गलत है. लेकिन प्यार से बचने के लिए प्रॉब्लम नहीं है यानि कि उसने जो कुछ भी कहा वो सब सब कुछ एक जूट था और ऐसे लड़के का तुमने हां के दिया ऐसा है इसलिए तो मैंने उसे हां का है समझाते हूं उसके बारे में पता किया फेमस होने के लिए नेता को पत्थर मारा प्रोमोशन मिलते ही मिनिस्टर को बीच सड़क पर छोड़ दिया और तुम से शादी रुखवाने के लिए मेरा नाम ले लिया हीस सम्धिंग उसके प्रेजंस ओफ माइन की दिवानी हो गए में श्रद्धा अकसर हम लड़कियों के दिमाग में एक उम्रे हो जाने तक कुछ क्वेश्चन्स हमेशा चलते ही रहते हैं कि सुन्दर लड़के से शादी करें या पढ़े लिखे लड़के से या पैसे वाले लड़के से लेकिन के से मिलने के बाद सारे साउमकी जवाब मिल गए किकल्मन लड़के से शादी करनी चाहिए मनेरा कूसर उन्हें न कहदो मैंने आकाश सही शादी करने का फैसला कर लिए है लेकिन उसने तो ना कह दिया ना बेटी, पर मैंने अब तक हार नहीं मानी है, आप ही बताएए, क्या उसे मीरा के लिए छोड़ दूँ, डाड को कब का सी एम बन जाना चाहिए था, लेकिन उसकी डाड ने मेरी डाड को रोक रखा है, और अब वो मेरी लाइफ में इंचफेर अब नहीं है, पता है डाड, मुझसे जिसे भी शादी करनी थी, वो मेरी रेंज से बाहर था, उपर देखे डाड, आपको उपर क्या दिखाए दे रहा है, रूफ, मुझसे जो शादी करना चाहते थे, वो रूफ की तरह ही थे, वहाँ लाइट, फैन और फॉल सीलिंग के अलावा, और कुछ नहीं होता, उनकी जगा आकाश हुआ तो, वो बिल्कुल अपने नाम जैसा है, उसके साथ बादल मिलेंगे, बिजली करकेगी, मौसम बदलते रहेंगे, लाइफ विल भी थ्रिलिंग, यूनो, वो प्लैटफॉर्म पर रहता है, तो आप ही उसे एक अच कीस कॉमन नहीं होती, और डाट बहुत दिमाग, और आकाश की पास जो दिमाग है, वो मुझे पसंद है, क्या सर, आपने धपड क्यों मारा, तो मैं तो जान से मार देना चाहिए, कोई अगर पत्थर से मारे, तो उसे जेल में डालना चाहिए, ना कि उसे नौकरी पर रखना चाहिए, मैंने तो सिफ नौकरी पर रखा था सर, लेकिन इनोंनों तो घर में ही गुसा लिया, क्या भा After all, एक common man से ज़्यादा कुछ नहीं है वो, लेकिन उसके लिए एक chief minister, home minister और विकास मंतरी बैटकर पंचायत कर रहे हैं, अगर आप चाहें तो रात और रात उसकी कहानी खतम नहीं कर सकते क्या? कैसे खतम करूँ मैं, वो अब common man नहीं है, celebrity है, शेहर का बच्चा बच्चा उसे पहचानता है, उसके उपर मक्खी भी भंकी तो SMS contest रख देंगे चैनल वाले, CM ने मारा या home minister ने मारा, उससे हटाएंगे पर दिमाग से, सुरेश कुमार, सर, शास्त्री को फोन लगाओ, हाँ, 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 मरजुन, विद लॉट्स अफ गुण, हाँ, इसी एक्सप्रेशन को बदल ले के लिए, यहाँ पर आया हूँ है, I want young, young, you know what, यहाँ, पोरगी, चला, तुमारी उमर कितनी है, यहाँ आने वाले लोग सवाल कम पूछते हैं, फिर भी जबाब मिल ज स्टूराई भूझ का मार्क धूंझ रहा हूं सर् téléphoneसर्टट्ण काका ब manière का Jie कर रहा हूं तुम क्या प्लखन हो गए हो जो तम उबिचे मना कर रहे इसको क्या किसे शम जब य Bowl नहीं पांच मिनिट में तुम यहां आजाना वरना टास्क फोर्स वहां आजाएगी तुम है लेने इसकी कुंडली भगवाने नहीं लिखिये उसने खुद लिखिये और उसे ओवर्टेक करना मुश्किल है उसकी पावर का रोकने के लिए आपकी में पावर कंपड़ जाएगी हम इतने बड़े पोजिशन पर रहकर भी उसका कुछ नहीं कर सकते सर्व अगर आप उससे कुछ ह हंटे में मेरे पास होना चाहिए सर यह उसका गाउं है यह घार है और यह फैमली कंप्यूटर साइंस की डिग्री हासल किया सर टीवी पर क्रिकेट मैच देखने के लिए एक बड़ी कंपणी का इंटर्वी भी चोड़ दिया इसने पेपर में नाम पाने के लिए मिनिस्टर साब को पत्थर भी मार दी वो देखिए सर यहीं पर यहीं पर मुझे पत्थर मारा था सर यहीं से उसका असली सफर शुरू हुआ और उसके बाद तो वह लगतार फेमस होता गया है उसके फैमिली मेंबर्स के बारे मैं बताओ यह उसका बड़ा भाई प्रकाश नारायन और तो यह जैनारायन का लड़का है हाँ सर अपने कुंदनपुर के जैनारायन का बेटा है यह मेरी सिंदगी में प्यार के लिए नहीं आया है वो कोई प्रेमी वेवी नहीं है सैनिक है वो तुम दोनों को कुचल कर मुझ तक पहुँचाए कि मुझे कुचल सके उसका शिकार मैं हूँ, निशाना मैं हूँ, गोल मैं हूँ वो एक कॉमन मैन रहकर जो नहीं कर सकता उसे सलिब्रेटी बन कर करना चाता है अच्छा प्लान है, प्लान उसने किया लेकिन उससे पूरा मैं करके दिखाऊंगा सुरेश कुमार, सर, कल उससे शादी की बात करनी है ये कहकर अपने गेस्टाउस में बलाओ मीरा जी, सीम साब ने शौक दे दिया, कुछ दिर पहले सुरेश जी का फोन आया था, हमारी शादी के बात करने के लिए कल सुबे नौ बजे, गेस्टाउस बुला है इसे हमें सेलिब्रेट करना चाहिए घर में कौन-कौन है, ओके, अच्छा बताओ, तुम्हारी स्कीन इतनी गोरी-गोरी कैसे है, क्या लगाती हो, सीक्रिट है, ब्यूटी टिट्स बताई नहीं चाती हो ओ-ओ-ओ, शावर किस शैंपू से करती हो, वो सब छोड़ो, तुम क्या यूज करते हो, जब से तुमसे मुलाकात हुई है, तब से मेरा शैंपू ही पूरे शरीर पर लगा लेता हूँ फ्रीज पानी की एक भून, बिल्कुल एक हीरे की तरह, तुम्हारे बालों पर कैसी लग रही है, देखो तो अब वो तुम्हारे माते से धीरे से होते हुए धीरे धीरे तुम्हारे नाक के उपर आकर वहां से होटों को चूम कर खोबसूरत गले से होते हुए नीचे पिसल कर तुम्हारे हुसन को छूते हुए नीचे उतर कर सासों के साथ साथ सरसे से आखिर में नाभी में आगे थे क्या कुंडली बनी है तेरी शुक्र महादशा रुख जाईए तुमने किसको रुखा है पता है मैं इस घर का होने वाला दामा दूँ वो जाओगे उसके बाद बेचेक करेंगे अरे भाई अंदर कोई एंकाउंटर स्पेशलिस्ट भी है क्या जनरली यहाँ पर ऐसे ही लोग आते हैं मजा कॉमेडी क्या बात है दोनों की बूर्णिंग सर तुमारा गाओं कौन सा है कुन्दनपुरे सर तुमारे पापा के नाम जैनारेंड सर क्या करते हैं नहीं रहे सर उपर चले गए कैसे वो हमारे गाओं के प्रेसिडेंट थे गरीबों को बीमारी दूर करने के लिए फिश की दवाई देते थे एक दिन उस दवा ने बुरा असर किया जिससे बहुत लोगों की जान चली गए इसलिए लोगों को गुसा आया और उनका कतल कर दिया तो लोगों ने तुमारे पापा की जान ले ली छोड़िये न सर बच्पन में हुए हदसे के बाद अब क्यूं याद दिला रहे हैं आपने शादी के बाद करने को बुलाया था वही बात करते न मतलब सच में तुम्हारे गाउवालों ने ही तुम्हारे पापा की जान ले ली थी हाँ सर ओके ओके तो ऐसे चल बसे थे सॉरी एक्शनली मुझे तुम्हे बुलाने का परपस ही अलग था लेकिन अब सब कुछ क्लियर हो चुका है इसलिए तुम्हें जिन्दा वापस छोड़ रहा हूँ सुनो तेरी बेटी की शादी होने तक इंडिया छोड़ दो क्या सेर वार्निंग दे रहे हो ओडर ओडर है तो इस देश को ही क्या इस शेहर को भी छोड़ कर नहीं जाओंगा आपने बिल्कुल ठीक सुना मैंने फैसला कर लिया तुम किस से क्या बोल रहे हो पता भी है एक सिगनल दूँगा तो शरीर में सेक्डों गोलियां दस जाएंगा अहां दीजे न एए पांस साल से सत्ता में रहने वाला सी एम हूँ है सौ सालों से सत्ता में रहरा सी एम हूँ है कॉमन मैं वोड़ पावर नहीं चाहूं तो एक घंटे में हवा में कायब फच्वावा एक गंटा ने 24 गंटों का टाइम दे रहा हो जितनी तरह से चाहते हो उतनी तरह से कोशिश करो इस बात की हेकड़ी है तुम्हें फेमस हो गए हो या सेलिब्रिटी हो गए हो इसलिए तुम्हें कुछ भी करो प्रेस मेडिया पीछा पड़ जाएगी ये सोचतो क्या है ये 24 hours CM vs CM कोशिश कर लो 24 घंटों के अंदर मैंने मेरे हाथ रंगे बिना तुम्हें नहीं मरवाया तो अपनी बेटी की शादी तुम से ही करवा दूगा मेरी शुक्र महादशा सालसा डांस कर रही है यूँ खिलवाड मत करो एक बार सोच कर देख लो मुझे नहीं तुम्हें सोचना है कि इस कंपाउंड को कैसे पार करें जनरली मीडिया बात करें तो हम कानों से सुनते हैं लेकिन जब कान में ही मीडिया हो तो कैमरा लगाकर आरा यह? शेर का शिकार बन जाओ, मैं बली का बक्रा नहीं हूँ हाहाहाहा इंतेलीजेंट सेकरेटरि सुरेश कुमार टेक केर आफ सासुर जी सासुर जी, सी उटेवेटर 24 हो आवर सासुर जी, गीप देस उठारो से, कैमरा, सर, ये कोई कैमरा वेमरा नहीं है सर, वो तो आपको बेकूब बना गया, अब किसका फोन है, हेलो, पॉल, आमला पॉल, हे हे, मिस्टर पॉल, आप कैसे इस टाइम पर, अरे मैं कितनी बार फोन करूं तुम्हारे इंट्रव्यू के लिए, मैं फोन कर रहा ह यही बहुत बड़ी बात है, इस इंटरव्यू से तुम कहां पहुंचोगे पता है, फिलहाल बात करूंगा, तो उपर पहुंच जाओंगा, ओए, इस देश में मुझसे जादा बिजी भला और कौन हो सकता है, मेरे कॉल करने के बाद भी ना कहोगे, तो किसी काम के नहीं र है, जाँ रहा है, चलो मारो इसे, अरे कमेडियन भी इरियो के स्टन करने लगे, ये चलो जली करो, what a timing sir, what a timing, इसी टाइमिंग के वज़े से, मेरा टाइमिंग बढ़िया चल रहा है सर आप इंटर्विव के पहले कार लॉक चू कर रहे है मेरा इस्टाइली ऐसा है इंटर्विव स्टार्ट करने से पहले डोर लॉक कर देता हूं कहीं इंटर्विव से पहले भाग गये तो बीच में अगर कहीं रुखना पड़े तो जाहे जो हो जाए नहीं कुलेगा बताया ना मेरा इस्टाइल ये ऐसा है अब बताओ तुम्हारा सफर कैसे शुरू हुआ था पथर से ये लोग कोन हैं सीम साब के लोग हैं तो तुम्हारे पीछे क्यों पड़े हैं मैं उनकी बेटी के पीछे पड़ा था तो आप ये लोग मेरे पीछे पड़े ये बात तुमने अब तक क्यों नहीं बताई मैं आपको इंटर्व्यू दूंगा तो मैं कही और पहुँच जाओंगा इसलिए सोचा आपको इस चेस की गैप में ही बुला लूँ अरे मौत सामने खड़ी है और तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारी लाइफ को दुनिया के सामने ले कर आओ ये कोई टाइम है इंटर्व्यू करने का ये क्या सार आप बीच में रुखने वाले थे अरे गलती से कह दिया था अब डॉर लॉक्त तो खोलो ये क्या है इतने टेंशन में तुम गेम खेल रहे हो टेंशन कम होगा ना इसलिए जंगली रमी खेल रहा हूँ अरे मैं तेरे हाथ जोड़ता हूँ डोर जल्दी से करेंगे वाइन से करेंगे पहले मुझे इंसे बताओ मेरा गला सुख रहा है कुछ पीने का इंतजाम हो सकता है वान सेकंड सर ये लीजे पीजे अरे इसे ऐसे कैसे पी सकते हैं दिमाग है की नहीं जड़ा इस नारियल को बाहर पकड़िया इससे क्या होगा अब देखो बाद गटक लो करेंगे अरे अरे अपने सर से तो च्छती उड़ गई ओपने इर ओपने इंटर्यू कि यह कमान हुआ मिस्टर पॉल प्लीज गेट आन उत्रिये और कितना नीचे उत्रों मैं पहले से नीचे उतर चुका हूँ अरे कौन लोग है यह चबा कर थूके हुए चुंगम की तरह पीशे पढ़ गए है जरा फोन दीजिए तो तुमारा खुद का फोन नहीं है तुमें जवाब चाहिए जाएं चाहिए यह में कोई पूछने वाली बात है 200 cabs urgent on ring road 200 cool cab किस लिए अरे क्या या इतनी सारी टेक्सिस में उनकी टेक्सी कॉन सी है कैसे पता चलेगा यार ये तो सच्मा बहुर चाहती रहे ओ हो लाइफ का सबसे घातक इंट्रव्यू तु जा भाई ये क्या है मेरे आटो में सिर्फ यही बच गया है डेमेज का एक लाग दो हाँ एक लाग हलो चेक दो गया कैश क्या चेक क्या कैश जो खूल कैप तुमने बुक की थी उसके पैसे उसका बिल हुआ है दो लाग रुपए दो लाग रुपए है मीरा डॉर्लिंग अक्की कहां गाइब हो गए थे मैं सुबह से तुम्हारा फोन ट्राइ कर रही हूं डैड ने तुमसे क्या कहा डैड़ी क्या कहेंगे मैं गया बात की और डन ओके कर दिया उनोंने या ओ हम सो थ्रिल ये तो कुछ भी थ्रिल नहीं है आगे आगे देखो ब आटन अटनल्ड वाह मीम अगे देख वाह देखा वो बचना नहीं जाए थे तुम्हारा खे रहे हैं गाचापति यांखल्ल्ड ये जाए अजया जा प्रायं हए दो सम्हारा वहत्या उस सजाना आप अचल्टीर कर दो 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 आड़े जा़ा वारे जार्टीर पात्ड्टी कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो झाल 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 झाल, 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 झा मेरी जिन्दगी में अंदर तक घुश चुके हो बस चेर पर कोने पर क्यों बैठ जाते हो तू इज़त करता हूँ ससुर जी की इज़त रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट आपका पेपर वेट भी कुरसी है आपको शायद पावर में रहना बहुत पसंद है आप ही ने लिख कर दिया था आपकी बात के मुताबिक आप अपनी बेटी मुझे सौप देंगे मैं उसे घर ले जाओंगा सबसे इंट्रड्यूस करवाओंगा एक मिनिट मेरी जगा पर आका सोच कर देखो यार तुम जैसे को मैं अपनी बेटी कैसे सौप सकता हूँ तो गुस्से में लेटर लिखने से पहले सोचना चाहिए था मैंने कहा था ना शुक्र महादशा दानसिंग देखो गोवा के पास बीच समंदर में मेरे पास एक आइलेंड है 200 एकर्स काफी होगा मीरा को भूल जाओ मीरा के बगयर आइलेंड किस काम का शम्शाबाद एरपोर्ट के पीछे 300 एकर जमीन है मीरा के बीना वो जमीन किस काम की ओके तो फिर 500 करोर्स लिक्विड दोंगा लाइफटाइम सेटलमेंट तो मीरा किस काम की ठीक सुना आपने 500 करोर्स लिक्विड कैश सुने में भी बहुत अच्छा लग रहे सर आपने अभी जो फिगर बताई मीरा की फिगर कुछ नहीं है सर एक दिन तो आप से मैं पंगा ले सकता हूँ पर मुझसे रोज रोज तो नहीं हो सकता ना जल्दी कीजिए सर मुझे खरीद लीजिए तुम्हारी कोई जाल तो नहीं है इसमें तुम सच मुझ मान गया हो और क्या सर आपका दिया ओफर पसंद आया कह रहा हूँ तो आप फिर से कंफ्यूस कर रहे हो सर हमें ये मौका नहीं छोड़ना चाहिए वो अपना मन वदल दे उससे पहले ये डील फानिल कर दीजे कर दीजे सर रे बाप रे बाप इतने पैसे तो मैंने सपने में भी नहीं देखे तो मेरे वालेट में तो कभी 5000 भी साथ में नहीं आये थे और ये 500 करोड अरे बाप मेरे गाहों तक थोड़ा ट्रांसपोर्ट का इंतिजाम कर देंगे एंबिलेंस होगी तो किसी को शक नहीं होगा अब बताओ तुम्हारा प्यार कैसा है आकास आकास की तरह है वहां पर बादल मिलेंगे विजलियां कड़केंगी मौस हम बदलेंगे बोल रही थी ना लेकिन वहां अंधेरा भी होता है बेटी और ये उसी अंधेरे जाए अब हुआ कि अब हुआ कि अब हुआ है कि अब तुम तक माल के निकले तुमने मेरे लिए इसको छोड़ दिया और फेर पैसों के लिए मुझे छोड़ दिया तो कल इन सब को भी छोड़ दोगे मैं अपने डाट की तरह हूं डाट की तरह हूं ये कहते थी ना सच में तुम अपने डाट की तरह ही हो अब समझ में आया उन्होंने सेवा के नाम पर जैसे लोगों को धोखा दिया तुमने वैसे प्यार के नाम पर हम दोरों को धोखा दिया अब बस करो तुम मेरे पापा के बारे में एक और शब्द मत बोलना तुम जानती हो ये कौन है सब हमेशा खुश रहे इसलिए सभी को अपने बेटे की तरह मानकर देखभाल करने वाले देवता थे मेरे पापा मेरे देवता समान पापा कैसे मर गए जानती हो हर साल की तरह इस साल भी मचली औशद प्रसाद के लिए आने वाले लोगों का कुंदनपूर स्वागत करता है भगवान का अशिरवाद मानकर जिस रोग को हम डॉक्टर तक नहीं मिटा सकते उसे जड़ से उखाणने वाली दवा दे कर अपनी इस कला दोरा हस्तिनापूर तक प्रसिद्ध महापुरुष हमारे जय नरायन जी है मतलब वो डॉक्टर मेरे पापा के दोस्त हैं सिर्फ इसलिए उन पर भरोसा नहीं करते थे आसपास के लोग भी उन पर भरोसा करते थे जलता सुरज भी उनके इस पर्श से ठंड़ा हो जाता सहाब नमस्कार तुम्हारा विश्वासी तुम्हे नीरोगी बनाएगा जरा मुझ तो खोलो बेटा यह कमाने के लिए नहीं है सिर्फ सेवा के लिए है डॉक्टरी पढ़ने वाले जो रोक सही नहीं कर सकते उसे ठीक करके पुन्य का काम कर रहे हैं कम से कम हमारी खुशी के लिए तो अगर आपको कुछ देना ही है तो हमारे बच्चों को अपना आश्यर्वात देजी मेरे पापा की सेवाओं को देखकर पार्टी के हाई कमांड भी हमारे घर पर आये थे यह राजनीती मेरे बस की बात नहीं है कोई जानकार आएगा तो वो राजनीती करेगा और अगर आप आएँगे तो सेवा करेंगे ऐसी सेवा करने वाले जिले में बहुत सारे लोग हैं ऐसे लोग बारिश की बूंधूं की तरह होते लेकिन आप अपने आप में ही समन्धर है लेकिन 15 सालों से टिकट का इंतजार कर रहे अशोग गजपती जी घलत सोचेंगे सिर्फ कुरसी के लिए सोचने वालों के बारे में हमारी पार्टी नहीं सोचती लेकिन अशोग गजपती ने कुछ और सुचा जब सब खुशया मना रहे थे तब उसको टिकट नहीं मिले उस कड़वे सच को कोने में छुपा कर मीठे जूट से हाथ मिलाने के लिए मेरे पापा के पास आया ये क्या है जी दुख बाटने वाले समय पर आप मिठाई बाट रहे हैं आपकी टिकट इन्हें मिल गई आपको बुरा नहीं लगा ना तो नहीं कहूंगा लेकिन बुरा मानने से कोई मतलब नहीं होगा ये ज़रूर कह सकता हूं एक मंडल प्रेसिडेंट बनकर मैं अपना काम कर रहा हूं लेकिन एक इनसान होकर ये लोगों की सेवा कर रहे हैं काम करने पर सेलरी मिलती है लेकिन सेवा करने से नाम होता है इसलिए उस नाम को वो टिकट मिला है ये ज़ंडा मैंने पार्टी को जिताने के लिए नहीं पकड़ा है, प्रजा के लिए पकड़ा है सर, अगर आप मेरे साथ चलेंगे, तो वो जीत आपके साथ ही शुरू होगा। उनकी दोस्ती को देखकर सारा गाउं खुश था, लेकिन अशोक गजपती के लोग गुस्से में उनके घर पहुँचे, ये सब क्या है सर, हाँ, एई, इच्छा जताते ही सब को मिल जाए, इतना असान नहीं है कुर्सी को पाना, ये एक सपना है, लेकिन हमने कितने मेहनत की थ कुर्सी नहीं, अरे वो भी तो वो छिन कर ले गया सर, पावर को कोई खीच कर नहीं ले जा सकता, वो देखो, उस कुर्सी को देखो, उसमें ऐसे कोई बढ़िया बैठे तो वो वील चेयर है, एक आफिस के सामने सिक्यूरिटी वाला बैठे तो वाच्में चेयर है, और तो में खिताबे होनी चाहिए थी, वहाँ पार्टी के जंडे आ गए, शोर क्यों मचा रहे हो, तुम लोग कब से जंडे को ले करके जगडा कर रहे हो, कुछ नहीं पापा, हमारी पार्टी का जंडा अच्छा है, लेकिन पार्टी का चुनाव चिन टाइगर की बज़ा ला यानी, लाइन गलती करता है, तो टाइगर्स अज़ा देता है, सभी टाइगर्स नहीं बेटा, सिफ बेंगॉल टाइगर के पास ही वो दिमाग और शक्ति होती है, इसलिए वो हमारा नैशनल एनिमल बना, और हमारे नैशनल पार्टी का चिन भी, ओ, तो बेंगॉल टाइग जोरा नैया हों के साथ, इसलिए चालू करके देख लो साथ, मचली और शद अचानक जहर बन चुकी है, लोगों की जान बचाने के लिए ट्रीट्मेंट चल रही है, पैसो के लिए फार्मा कमपणी के साथ मिलकर धोखा दिया जैना रही है, फ़से लोगों की जान जा चु अच्छे लोगों की उल्ठिया हो रही है, कितने लोग मर चुके हैं, कितनों के जिन्ना बचनी के उमेद भी नहीं है, डॉक्टर्स के जवाब नहीं के पा रहे हैं आपका यहां रहना ठीक नहीं है, मेरे साथ चलोगे, एई खटो, खटो, रास्तर दो, रुको, रुको जैनर अरां जी को जाकु मार दिया भगो। इस नहीं नहीं है, मैंने मार आ मौत उनके साथ परचाई बनकर भूम रही थी, जिसे पापा पहचान नहीं पाई उसे क्या देख रहे हो, तुम नाहीं पर भरवसा करते हो तो वो पैसों पर करता है फार्मसिटिटिकल कंपनी ने उस डॉक्टर को खरीग लिया और उस डॉक्टर ने तुम्हे खरीदा है, यही कहानी बनाई है तुम्हे खुत्रम करने से पहले तुम्हारे नाम को खतम करना चाहता ता इसलिए ये समझ UI आप मेर्य रोग में से पहले मेरी एक पाप सुन्डो गैस्टे वाले से पंगा ले सकते हो प्राकतवर्से पंगा ले सकते हो बढ़ें बैक्राउнд माले सकते हो निकिन अकलमन इंसान से कभी पंगा नहीं लेना चाहे है उस बे इज़्जती के बाद हम अपनी नानी के गाउं चले आए उनके डॉक्टर दोस्त अब भी जिन्दा है ये बात मैं लड़की देखने गया था तब पता चली मारा फैमिली फोटोज और ये हमारे ताउ जी एक एक्सिडेंट में भगवान ने उनके पूरी फैमिली को अपने पास बुला लिया लेकिन शायद मुझे सच बता सके इसलिए उनको जिन्दा रखा था उसने जैनाराइन को चलाकी से मारा उसी चलाकी के तुम्हें अपना हथियार बनाना होगा मा, मा, मा बैठी मा, मा, मा रो मा घर की चौखट लांगे बिना घर के अंदर ही रो रो कर जिंदगी गुजार दी उस मा को क्या जवाब दोगी अपने पापा का नाम गर्व से ना ले पाने वाले मेरे भाईयों को क्या जवाब दोगी एई उम्र में तुम हम दोनों से छोटे हो लेकिन इस जिम्मेदारी को लेकर इस घर के बड़े बेटे बन गए भाया तो फिर तुमने वो पैसे क्यों लिए कल मेरे पापा की पुर्णेती थी जिस दिन उनकी बेज़ती हुई थी जिस गाउने मेरे पापा को धुत कारा था वही गाउन दुबारा मेरे पापा को पूझने लगे वो करूँगा इसलिए पैसे लिए कल फ्लाइग होईस्टिंग पर ये कुर्टा कैसा रहेगा अच्छा रहेगा सर बहुत अच्छा रहेगा तुम ऐसे टेंशन में क्यों हो वीरा को उसका करेक्टर ठीक से समझा दिया है उसके मुझ पर मार कर आएगी आपने लायक उसने कुछ नहीं किया है ये तुम क्या कह रहे हो बेटी पता है न वो अब आप और जामा मत करो मुझे सब पता चल चुका है मैंने सोचा था आप मेहनत करके इस उचाई तक पहुचे है लेकिन इस कुरसी के लिए आपने इतने लोगों की जान ली है आपने दुश्मन का कब कैसे शिकार करेगा ये कोई नहीं कह सकता गेट रेडी तो फेस हिम प्राइब साल अ! इक्स्कीज मी सर यू कांट होईस्त अ फ्लाइक सर वट आप जंडा आरोहन का सम्मान खोचुके हैं आप अपकात कर रहे हो तो मैं मैं सीय महूँ आप उस पत से हटा दिये गए पार्टी हाई कमांड ने आपको अभी उससे डिसमिस कर दिया है कर दो कर देखना व्लाइब फ्लें कर दो कर दो झाल कर दो व्ल्रश क्या हो आ रामचेदर जी? सारी सर, गवर्नर अपाइटमेंट कैंसल हो गया अज़ पर प्रोटोकॉल, आपकी सारी जेट प्लस सेक्योरिटी को इमीडियर विद्डॉर करना है, डीजीपी का ओडर है क्या आप भखवास कर रहे हो तुम? क्या हुआ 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 है अशोक गजपती तुमने अब तक दूसरों को खरीदा था उनी पैसो से मैंने तुम्हारे आदमी को खरीदा क्या मतलब है तेरा? मेरे कहने से ज्यादा तुम खुद देखोगे तो ज्यादा मज़ा आएगा पूरे देश में आज तुम ही ब्रेकिंग नीज हो ओपरेटर सुरेश कुमार, जड़ा इने भी तो फिल्म लिखा दो तीन सो कराट रुपे की दिश्वत लेते हुए तंके हाथ पकड़े गई सी एम अशोक गजपती पार्टी हाई कमार्डे उन्हों के पद से सस्पीन कर दिया है मचली अश्र में जहर मिलाने के कारण लोग अशोक गजपती के खुद्लों पर छाड़ों चपल मार रहे हैं इस नियूग में खड़े होने वाले दोनों मंत्रियों को भी पस से हटाने के बाद सीवया इन्वेस्टिगेशन बिठा दो किसने मदद की तेरी तब मेरे पापा को ढूनते हुए आपके पार्टी मेरे घर आई थी इसलिए इन सबुतों के साथ मीडिया में जाने के बजाए आपको ढूनते हुए आपके पास आया हूँ सिर्फ तुम या तुम्हारा गाउं ही नहीं इतिहास भी याद रखेगा ऐसे कुर्सी से उतार भेंकूंगा मैं उसे दरसल मैंने जर्नी स्टार्ट की थी फेमस होने के लिए या सेलेब्रिटी बनने के लिए नहीं सिर्फ तुम्हारे लिए जब मैं तुम्हारी लाइफ में गुसा तब मैं तुम्हारा टागेट बना पर तुम्हें टागेट करके मैं तुम्हारी लाइफ में दूगा तुम्हारी केबिन में अंदर आने से पहले ही तुम्हारी कैबिनेट में घुटा वै उसका डबल दूगा तुझे ये वीडियो कैसे मिला? तुमने मेरे पापा का राइट हैंड इस्तिमाल किया और मैंने तुम्हारा राइट हैंड तुमने जो मुझे 500 करोड दिये उसमें से 100 करोड उसको दिया उसने मुझे रिटर्न गिफ्ट में HD क्वालिटी फुटेज दिया ये प्रोजेक्ट ही ठीक नहीं है लेकिन इतने पैसों को रिजेक्ट करना भी ठीक नहीं है इसलिए मैं मान जाता हूँ थोड़ा मजबूर था सर 100 करोड मेरे जैसों के लिए उसने लाइफ टेम अपरचिनिटी है अब तुम दिल्ली के तिहार जेल में जाओगे मैं मा के साथ गाओं में जाओंगा और तुम्हारे बाकी के करोडों रुपए मरने वालों के परिवारों के पास जाएंगे कुर्सी तो चली गए लेकिन मेरे अंदर का शैतान अभी जिन्दा है अब तक हम पर भुरुसा नहीं करते है पर भुरुसा नहीं करते हैं अबज़ता है और नए अबज़ता है को अबज़ता है इसे उस दिन जिन्दा रखकर मैंने भी खलती की थी इसके मूख खुलने के वज़े से ही मेरी ये आहलत है आज उससे सुधारता हूँ पेरे साथ जो होना चाहिए ता वही हुआ तू लोगों का ही इंतिजार कर रहा है ना आज के दिन ना तू ना ये काव कुछ नहीं बचने वाला तब सम्षान बन जाएगा भारा अजार आएगा अजार आएगा अजार अजार आएगा शहाओ अगर तुम मेरा बेटा है तो इस हेवान को जिन्दा पार करती है अगर मेरा बेटा है अगर मेरा बेटा है अगर मेरा बेटा है झाल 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 युट झाल अजट एकम लोग sorting जख ही जाव कि अपरे पुप चौ क्यों गया पंडी जी यह कैसे मुम्किन है लड़के की कुटिली में जिर्फ दो ही बच्चे है लेकिन लड़के की कुटिली में चार बच्चे वहां देखिया